Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के हमारे पहले मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा I L T twenty का सत्रहवां मैच। मैच होगा Dubai Capitals versus Desert Vipers के बीच, ठीक है। सो देखिए, पिछले कुछ दिनों से मैं बिजी था और यही रीज़न था मैं आप लोगों के लिए ना वीडियो बना पाया और ना ही मैं मैचेस की टीम दे पाया। बट आज से आपको मोस्ट ऑफ द मैचेस जो अच्छे होंगे उनके वीडियोस भी मिलेंगी और मैचेस में अच्छी खासी हम लोग विनिंग भी करेंगे। तो पहली बात तो ये, आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो मैं आपको बताना चाहूँगा पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में आप सबके लिए गिव अवे भी रहने वाला है, आप सबके लिए जो वीडियो देख रहे हैं। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले तो वो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस वीडियो में नहीं बल्कि आने वाले वीडियोज़ में भी गिव अवे होंगे। अब वीडियो में गिव अवे क्या है वो हम आगे देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम ये देखेंगे इस मैच में हमारे लिए कौन से प्लेयर कितने इंपॉर्टेंट है, कब हमें किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है। और एक चीज़ और नोट कर लेना, स्टार्टिंग में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये सबसे बड़ा पॉइंट है, पिच रिपोर्ट का जरूर ध्यान रखना कि पिच रिपोर्ट कैसी है, क्योंकि अभी तक ये सत्रहवां मैच है, ठीक है। सोलह मैचेस में एक चौदह मैच जिसने पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम बनाई है ना, वो बंदा जीता है हंड्रेड परसेंट। दो मैच अनएक्सपेक्टेड हुए हैं जिसमें पिच रिपोर्ट वाले ने बताया कि बैटिंग अच्छी होगी लेकिन बॉलर्स ने बहुत बेहतरीन गेम खेला। वहीं दूसरे मैच में ऐसा हुआ था कि पिच रिपोर्ट में ये आया कि जो बॉलर्स हैं वो मतलब अच्छा करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं, बैटिंग बहुत अच्छी हुई। बाकी चौदह मैचेस में सेम चीज़ें हुई है जो पिच रिपोर्ट में आई थी। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इस मैच में अगर आपको सही प्रॉफिट अर्न करना है पिच रिपोर्ट का ध्यान रखना, जो मैं वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और बाकी बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में आप पूरा देखोगे, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, जो लोग ऐसे हैं जो पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लें। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल टीम आपको मिलने वाली है वो कहाँ मिलेगी, वो टेलीग्राम पे मिलेगी। और टेलीग्राम को ज्वाइन कैसे करना है, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया है और कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया है, जहां से आपका मन करे ज्वाइन कर सकते हो। और ज्वाइन करना ही है क्योंकि फाइनल टीम यहाँ मिलेगी टेलीग्राम पे। उसके अलावा जो जैसे बैटिंग ऑर्डर में कोई चेंजेस होते हैं वो मैं आपको बता दूंगा, सब्स्टिट्यूट में कौन सा प्लेयर आने वाला है वो मैं आपको बता दूंगा, और जो फाइनल पिच रिपोर्ट आएगी वो मैं आपको बता दूंगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है टेलीग्राम, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट में मैंने दिया हुआ है, जहां से आप चाहो ज्वाइन कर सकते हो। अब सबसे पहला पॉइंट तो ये है, मैंने अगर आपको याद हो, अगर आप मेरे पुराने फॉलोअर हो तो आपको मालूम होगा, आपको एक बात बोली थी कि मैं गिव अवे के लिए एक अलग प्लान कर रहा हूँ, है ना, और एक तारीख से मैं गिव अवे भी अच्छा खासा लाने वाला हूँ। तो इस वीडियो में और आने वाली वीडियोस में काफ़ी सारे गिव अवेज हैं। इस वीडियो में भी गिव अवे और जो आगे वीडियोस आएंगे ना उनमें भी किसी भी वीडियो में गिव अवे हो सकता है। मैं ये बताऊंगा नहीं कि इसमें वीडियो में गिव अवे और इसमें नहीं है। आप अगर सही तरीके से चैनल को सब्सक्राइब करके फॉलो करोगे ना, आपको प्राइज मिलने वाला है। सबसे पहला पॉइंट ये, इस वीडियो में जिस बंदे ने पहला लाइक और पहला कमेंट किया उसको मेरी तरफ से और पूरी IKMFAMILY की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि वो बंदा इन तीन प्रोडक्ट के गिव अवे में से जो आपको देखने को मिलेगी, एक नेक बैंड है, दो ईयरबड्स हैं, तो मतलब एक प्राइज मैं देने वाला हूँ। किसको? जिसने पहला लाइक और कमेंट किया उसको। अब क्योंकि तीन प्राइज है तो दो विनर्स अभी भी आना बाकी है। अब वो कौन होंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बस गिव अवे की मैं आपको तीन से चार कंडीशंस बता रहा हूं, अगर आप ये फॉलो करते हो ना तभी आपको प्राइज मिलेगा। अगर आप फॉलो नहीं करते हो और मान लो आप विनर भी सेलेक्ट हो गए हो ना, तब भी आपको प्राइज नहीं मिलेगा। तो कंडीशन क्या है? अच्छा, सबसे पहला पॉइंट आपको ये भी बता दूं, ये गिव अवे की सबसे अच्छी बात ये आप सबके लिए कि ये गिव अवे सेम डे के अंदर क्लियर होगा। मतलब जैसे आज का ये मैच है, आठ बजे इसकी डेडलाइन एंड हो जाएगी, है ना, आठ बजे के बाद मैं डायरेक्टली सेलेक्ट कर लूँगा विनर को, ठीक है। उस विनर को जो मैं सेलेक्ट करूँगा ना, उसको मैं उसी दिन उसी दिन उसका प्राइस, मतलब प्राइस तो देखिए वैसे तो अमेजोन से मैं ऑर्डर करूँगा, वो उनके ऊपर डिपेंड है कि वो कितने दिन में पहुंचाएंगे, लेकिन मेरी तरफ से गिव अवे उसी दिन क्लियर हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ये इस इस गिव अवे की सबसे अच्छी चीज़ है। अब इस गिव अवे के लिए मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, देखिए वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, उसके लिए मैं सॉरी बोलूँगा, आगे हम और चीज़ें देखेंगे, लेकिन ये चीज़ें बताना ज़रूरी है क्योंकि जो आगे वीडियो आएंगे ना उनमें मैं ये चीज़ें नहीं बताऊँगा। मैं यहाँ पे इसलिए बता रहा हूँ, एक तो काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है तो ज़्यादातर लोग वीडियो देखेंगे, और दूसरी चीज़ ये कि गिव अवे में काफ़ी चेंजेस है तो वो भी जानना आपके लिए ज़रूरी है। अब देखिए चलो मैं ये भी क्लियर कर देता हूँ, ये तीन गिव अवे हैं, ठीक है, जिसमें पहला विनर वो है जिसने पहला लाइक और कमेंट किया वो, दूसरा विनर वो होगा जिसके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक आएंगे। ये वही पैटर्न है जो पहले वाला था, ठीक है, यानी कि आप कमेंट कर रहे हो और आपके कमेंट पे अगर सबसे ज़्यादा लाइक आते हैं ना तो भी आप इन दोनों में, मतलब इन तीनों में से कोई भी प्रोडक्ट विन कर जाओगे। और तीसरी बात, इस गिव अवे में एक बंदा मैं लकीली सेलेक्ट करूंगा। जैसे आप वीडियो देख रहे हो, आप कमेंट करते हो, अब ज़रूरी तो नहीं है ना कि आपके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक I, तो मैं जो है ना एक रैंडम कमेंट भी सेलेक्ट करूंगा और उसको भी प्राइस दूंगा। अब ये जो तीनों विनर आएंगे ना, ये कौन लोग होंगे? ये वही लोग होंगे जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं, जो वीडियो को लाइक करेंगे, जो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जो चैनल का लोगो लगाएंगे प्रोफाइल के अंदर। ध्यान रख के चलना। देखिए काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब भी कर रखा होगा, लाइक भी करेंगे, लेकिन फिर भी मैं उनको प्राइज़ नहीं दूंगा। क्यों? क्योंकि चैनल का लोगो लगाना ये ज़रूरी है। और मैं ये और आपको बता दूं, आने वाली जो वीडियोस होंगी ना, मोस्ट ऑफ द वीडियोस में ये गिव अवे रहने वाला है। तो मेरे भाई देखिए, टाइम थोड़ा आपका मैं यहाँ पे ले ज़रूर रहा हूँ, लेकिन आपको उससे ज़्यादा दे रहा हूँ। तो आप लोगों को मैं यही कहूँगा, पहले तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और चैनल पे लोगो ज़रूर लगा लेना। लोगो लगाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो लोगो लगाएगा उसी को मैं विनर सेलेक्ट करूँगा। अगर जो लोगो नहीं लगाएगा लेकिन फिर भी उसने फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट किया है तो उसको प्राइज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये गिव अवे की कंडीशन से, और जो जैसा मैंने आपको बोला ना कि सेम डे में ये गिव अवे क्लियर होगा, तो जैसे आठ बजे मैच स्टार्ट होगा, मैं आठ बजे विनर सेलेक्ट कर लूँगा, अब ये ज़रूरी है जो विनर आएगा उसको अपना इंस्टाग्राम की जो आईडी होगी वो कमेंट करनी पड़ेगी। वो जैसे ही कमेंट करेगा मेरी टीम उस पर इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करेगी, उसका एड्रेस लेगी और उसके एड्रेस पे प्राइस जो है मतलब लगा देगी। उसके वो अमेज़न के ऊपर डिपेंड है कि वो कितने दिन में देगा। मतलब मेरी तरफ से ये ज़रूर कंफर्म है कि उसी दिन प्राइस मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई विनर ऐसा है जो विन कर चुका है लेकिन अगर उसने इंस्टाग्राम की आईडी नहीं दी तो फिर उसको अगले किसी भी वीडियोस में गिव अवे का प्राइज़ नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना। कहीं वो बोले कि भाई मैंने तो प्राइज़ विन किया था, आपने मुझे दिया नहीं। सेम डे का मतलब यही है कि जैसे आप विन करो प्राइज में, मतलब जैसे आप विनर बनो, तुरंत अपना इंस्टाग्राम का अकाउंट आपको कमेंट करना है, ठीक है। चलिए ये गिव अवे हो गया। अब हम बात करते हैं मैचेस की। देखिए वीडियो में ये चीज़ें बताना आज के दिन इसलिए ज़रूरी था क्योंकि एक तो काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है और फिर चीज़ों में चेंजेस भी हुए हैं, ठीक है। चलिए अब कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को, जहां के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए वो तो गिव अवे पता नहीं कौन विन करेगा कौन करेगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आपको विन करना है, एक अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करना है ना, तो टेलीग्राम आपको जरूर ज्वाइन करना पड़ेगा। नाउ अब हम बात करते हैं इस मैच के बारे में। तो जैसा मैंने आपको बोला कि सत्रहवां मैच होगा, जी फाइव पे ये मैच लाइव आएगा एंड उसी के अलावा आठ बजे मैच स्टार्ट होगा। दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पे ये मैच खेला जाएगा। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दुबई क्रिकेट स्टेडियम के वेन्यू की, मतलब ये होता क्या है जनरली यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे ये पिछले चार मैचेस है और यहाँ के पिछले चार मैचेस में आपको एक कॉमन चीज़ देखने को मिलेगी कि जो टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना वो विनिंग कर रही है। और मैं आपको अभी जस्ट स्टार्टिंग में एक बात ये भी बोला था कि जिस बंदे ने पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम बनाई वो ज़्यादातर मैचेस जीतेगा। अब जो भी बंदा ऐसा हो जिसको जैसे मान लो बैटिंग ही मान लो, है ना, वो खेलता हो तो उसको पता है कि भाई मैचेस वो टीम जीत रही है जो बॉलिंग कर रही है। ऐसे ही फैंटेसी का रूल है, फैंटेसी में भी आप तभी प्रॉफिट अर्न कर पाओगे जब मोस्ट ऑफ द टाइम आप पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम बनाओगे, और ये कंफर्म गारंटी है, ठीक है। तो चार मैच बॉलिंग करने वाली जीती, तो हमें ये चीज़ क्लियर है कि जो टीम पहले बॉलिंग करती है उसके विनिंग के चांस ज़्यादा है, चाहे कोई सी भी टीम हो, चाहे अबू ये दुबई की टीम हो चाहे वाइपर्स हो। बस थोड़ी वाइपर्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो उनके विनिंग के चांस बैटिंग फर्स्ट पे भी है, लेकिन उतने नहीं है जितने बॉलिंग करने वाले की होगी। बाकी हाँ, आप इस विकेट पे 160 170 का एवरेज स्कोर उम्मीद लगा सकते हो। बैलेंस विकेट है, बारिश के कोई चांस है नहीं। टॉस विनर टीम बॉलिंग क्यों करेगी आपको समझ में आ ही गया होगा। पिछले मैच में पेसर्स ने 14 विकेट लिए, स्पिनर्स ने दो। पेसर्स ही इंपॉर्टेंट है, स्पिनर्स का गेम ना तो दुबई के अंदर है ना ये जो शेख जायद स्टेडियम एक और इनका वेन्यू है वहाँ पे भी स्पिनर्स के लिए कोई हेल्प नहीं है। आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा कि जो पेसर्स है ना, जैसे शाहीन आफरीदी हो गए, ल्यूक वुड हो गए, मोहम्मद आमिर हो गए, अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो इनको कैप्टनसी देना अगर पहले बॉलिंग आती है इस टीम की, ठीक है। बाकी दोनों टीमों की कंडीशन बराबर है, डिजर्ट वाइपर्स दो विन किए और दुबई कैपिटल्स भी दो विन किए, तीन दोनों टीमें हार के आ रही है और ये रिसेंट के मैचेस हैं।
प्लेइंग इलेवन में आप देखोगे डेविड वार्नर और गुरबाज जो है ओपन करेंगे, बेन डंक वन डाउन आएंगे, फिर सैम बिलिंग्स है, फिर Sikandar Raza, Max Holden, Rovman Powell, Jason Holder, Roelof van der Merwe, Akif Raza और हैदर अली। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है टीम की बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आपको एक चीज देखने को मिल सकता है और वो ये कि जैसे ही टीम पहले बैटिंग करेगी तो जो दुष्मंथा चामीरा है ना, ये सब्स्टिट्यूट में होगा, और जैसे बॉलिंग करेगी तो ये होगा प्लेइंग इलेवन में। और कोई भी ऐसा, जैसे मान लो कि एग्जाम्पल के लिए मान लो बेन डंक ले लो, ये आ जाएगा सब्स्टिट्यूट में, है ना। ये आपको पता ही होगा, ये नॉर्मल चीज़ है यहाँ की। इस टीम में अगर आपको एक और कॉमन चीज़ देखने को मिलेगी कि एक लेफ्ट हैंडेड ये रहा, एक लेफ्ट हैंडेड ये और एक लेफ्ट हैंडेड ये, यानी कि टॉप थ्री में ही ले लो, टॉप थ्री में दो लेफ्ट हैंडेड है। तो जहाँ से सामने वाले टीम में अगर कोई ऑफ स्पिनर बॉलर हो ना तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अभी मैं आपको वो बताऊंगा कौन है कौन नहीं है, ठीक है। इस टीम के मेन बॉलर्स की अगर मैं बात करता हूँ, पहले पावर प्ले और डेथ देख लो। देखिए चामीरा लगभग पावर प्ले में आएगा और ये मोस्ट लाइकली होल्डर और वंडर मार्वे के साथ, और डेथ ओवर्स में अकीफ रजा, जेसन होल्डर, दुष्मंथा चामीरा, और ये बेंच के और प्लेयर इनके पास। अब मैं बात करता हूँ मेन बॉलर्स की। तो मेन बॉलर्स की अगर मैं बात करता हूँ सो मेरे भाई देखिए मेन बॉलर्स में आपको मोस्टली चार ओवर जो देंगे उसमें जेसन होल्डर पहले चॉइस होंगे, फिर सिकंदर रजा, एक दुष्मंथा चामीरा, ये तीन के लगभग फिक्स है। बचे आठ ओवर्स में आकिफ रजा, हैदर अली और रोलेफ वंडर मार्वे, ये मिलके आठ ओवर्स करने वाले, ध्यान रख के चलना, ठीक है। अब हम देखते हैं कि भाई प्लेयरों का रिकॉर्ड वेन्यू पे एंड अगेंस्ट, ठीक है, कैसा है। अब ये भी ध्यान रख के चलना, जो ये आप लोग ये देख रहे हो ना नोट अवेलेबल, एन ए यानी नॉट अवेलेबल, ये वो वाला रिकॉर्ड है जो मतलब ये जो I L T twenty start हुई है, ठीक है, सत्रहवां मैच है, यानी कि ये जितने भी प्लेयरों का रिकॉर्ड जिसमें नोट अवेलेबल लिखा हुआ है, ये सारा रिकॉर्ड वो है जो इन्होंने इस मतलब सीरीज से पहले, जैसे फॉर एग्जांपल ले लो, जैसे मान लो कि आप लोग डेविड वार्नर है, VIP के अगेंस्ट इन्होंने एक मैच नहीं खेला इस सीजन से पहले, ये सेम है। बाकी वेन्यू पे मैचेस खेले, जैसे आप देखोगे वेन्यू पे जीरो पे भी गया है वार्नर, बीस पे, एक पे, तिरपन पे और उनचास पे। एंड उसके बाद गुरबाज की बात आती है, दो मैच खेला, एक में बाईस रन, एक में एक रन। और वेन्यू पे आप देखोगे एक मैच में एट्टी वन और बाकी पाँच में, बा, बाकी चार में पाँच में से फ्लॉप। फिर बेन डंक की बात आती है, दो मतलब वेन्यू पे मैचेस जिसमें एक में बीस, एक में बारह, टीम के अगेंस्ट दोनों प्लेयर होगा, चाहे सैम बिलिंग्स हो चाहे बेन डंक, दोनों का पहला मैच है। और सैम बिलिंग्स देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है। और बिलिंग्स तो भाई कैप्टन मटेरियल प्लेयर है, और ये तो वैसे भी कोई बॉलिंग विकेट है नहीं, बैलेंस विकेट है। बैट्समैन इसकी बैटिंग लगभग फिक्स आनी चाहिए, क्योंकि सामने वाली टीम आप देखोगे मोहम्मद आमिर, ल्यूक वुड और शाहीन शाह अफरीदी, ऐसे तीन टॉप क्लास बॉलर खेल रहे हैं, तो बैटिंग लगभग फिक्स आएगी। तो कैप्टनसी के भी अच्छे चॉइस है बिलिंग्स मिनी जील वगैरह में। सिकंदर रजा की बात आती है, वेन्यू पे देखिए इन्होंने मैचेस जो खेले उसमें काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने दो मैच खेले और दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। मैक्स होल्डन का दोनों जगह पहला मैच होगा। रोवमैन पॉवेल बैटिंग काफ़ी डाउन कर रहा है और यही रीज़न है अब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा। अगर ये बैटिंग ऊपर करे ना, ये बहुत बड़ा प्लेयर है, लेकिन अब इतने नीचे बैटिंग करने का कोई मतलब ही नहीं लेने का।
जैसन होल्डर की बात आती है तो अगेंस्ट तो पहला मैच होगा, लेकिन वेन्यू पे इन्होंने मैचेस में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है। रोलिफ वंडर मारवी की हम बात करते हैं तो यहाँ पे इन्होंने पिछले आ, कुछ मैचेस में इस वेन्यू पे बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है और अगेंस्ट की हम बात करते हैं तो इनका ये पहला मैच रहने वाला है। देन उसके अलावा हम बात करते हैं आकिफ रज़ा, तो इन्हों का देखिए वेन्यू पे तो इन्होंने मैचेस खेले हुए हैं, लेकिन अगेंस्ट की हम बात करते हैं जिसमें दो मैच में एक विकेट, एक में विकेटलेस। हैदर अली का दोनों जगह जो होगा ये पहला मैच है। देखिए हैदर अली ने वैसे मैचेस यहाँ पे खेले हैं और है भी दुबई का प्लेयर, लेकिन ये लीग जो है ना, ये जो टूर्नामेंट चल रहा है I L T twenty, उसके अंदर इन्होंने कोई मैच नहीं खेला है इस वेन्यू पे। वो ये वो रिकॉर्ड है, है ना। ये मत देखा करो कि यार इन्होंने तो मैचेस खेले ही होंगे, बिल्कुल खेले, लेकिन लीग का देखो कि ये जो लीग अभी चल रही है उसमें इनका पहला मैच है। फिर उसके बाद दुशांता चामीरा है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नो डाउट बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर। वेन्यू पे आप देखोगे तो इन्होंने सात विकेट लिए पिछले चार मैच में। अगेंस्ट इनका जो होगा VIP के पहला मैच होगा, अगेंस्ट में तो सबका ही पहला मैच है। फ्रेशर मैकगर्क तो ऑस्ट्रेलिया टूर आपको पता होगा, अभी इंग्लैंड गई है, वो सॉरी वेस्ट इंडीज गई है, तो वहाँ पे ये अवेलेबल है और बाकी के प्लेयर के चांस जो है वो कम है खेलने के। देन उनके अलावा और बेंच के प्लेयर है जो आपको स्क्रीन पे दिख ही रहे होंगे। नाउ गाइस अब हम बात करते हैं दुबई की टीम का जो पिछला मैच था उसके स्कोर कार्ड की। तो पिछले मैच में जो टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे वो थे सिकंदर रजा और लोरेन वंडरमार्वे, और उसके बाद बॉलिंग की हम बात करते हैं तो हैदर अली ने एक विकेट लिया। बाकी जो बॉलर्स थे वो किसी को मतलब बॉलिंग की लेकिन किसी को विकेट मिला नहीं था। सेकंड लास्ट मैच में आप देखोगे तो टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे सिकंदर रजा एंड बॉलिंग में आप देखोगे वंडर मार्वे ने तीन विकेट लिए और सिकंदर रजा ने दो विकेट लिए। देन उनके बाद हम बात करते हैं सेकंड टीम जो डिजर्ट वाइपर्स की है और जो काफ़ी अच्छी टीम है, स्पेशली दुबई कैपिटल से ज़्यादा अच्छी टीम है ये, और उसका सबसे बड़ा रीज़न है इनका बॉलिंग अटैक। बॉलिंग अटैक इनका सबसे ही तगड़ा है, जितनी भी टीम है ना उनमें सबसे बेस्ट बॉलिंग अटैक है इनका। देखिए टीम की तरफ से मोस्ट लाइकली रोहन मुस्तफ़ा और एलेक्स हेल्स ओपन करेंगे, जो पिछले मैच में भी इन्होंने किया था। फिर कॉलिन मुनरो वन डाउन आएंगे, फिर एडम हॉस, फिर वानिंदु हसरंगा, फिर आएंगे Azam Khan, Sherfane Rutherford, Ali Nasir, Shaheen Shah Afridi, Luke Wood और मोहम्मद आमिर। मैंने आपको याद हो तो अभी एक बात बोली थी कि वहाँ पे टॉप थ्री में दो लेफ्ट हैंडेड है, तो इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है इनकी टीम से केवल एकमात्र ऑफ स्पिनर है, वो है रोहन मुस्तफ़ा। तो रोहन मुस्तफ़ा आपको बॉलिंग करता हुआ नजर आ सकता है, इस चीज़ का ध्यान रख के चलना, ठीक है। बाकी इनके मेन बॉलर्स में अगर आप देखोगे तो वानिंदु हसरंगा और नीचे के तीन बॉलर बचे कितने, चार ओवर बचे ना, देखिए देखिए चार चार आठ बारह सोलह ओवर तो ये करेंगे। चार ओवर के अंदर रोहन मुस्तफ़ा एक ऑप्शन है और एक अली नासिर, ध्यान रख के चलना। उसके बाद ये अच्छा एक चीज़ ये भी ध्यान देना, पाथिराना भी इनके पास एज ए मेन बॉलर के रूप में खेलेगा। तो टीम की पहले बैटिंग आई तब तो पाथिराना रहेगा सब्स्टिट्यूट के अंदर, लेकिन बॉलिंग आई तो पाथिराना प्लेइंग इलेवन में रहेगा। बेंच में आप देखोगे तो और भी प्लेयर है, टिमान मिल, शेल्डन कॉटरेल, लेकिन चांस काफ़ी कम है खेलने के। मोहम्मद आमिर शाहीन शाह अफरीदी के साथ पावर प्ले में आएंगे, ये दोनों डेथ में मथीशा पाथिराना के साथ आने वाले हैं। अब यहाँ से हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड कि प्लेयरों का रिकॉर्ड अगेंस्ट में कैसा है और वेन्यू पे कैसा है। रोहन मुस्तफ़ा की बात आती है, DUB के अगेंस्ट इन्होंने दो विकेट लिए एक मैच में और एक में इकतीस रन। वेन्यू की हम बात करते हैं, इस I L T twenty का रिकॉर्ड इनका ठीक ठाक एवरेज है, मतलब एलेक्स हेल्स की हम बात करते हैं तो एलेक्स हेल्स देखिए इस वेन्यू पे भी बिल्कुल फ्लॉप रहा है और इस टीम के अगेंस्ट भी फ्लॉप रहा है। देन कॉलिन मुनरो है, कॉलिन मुनरो की हम बात करते हैं तो 40 रन एक रन, और बाकी इस वेन्यू की हम बात करते हैं एक मैच में 22 रन और बाकी चार मैच में फ्लॉप। एडम होस जिनका देखिए वेन्यू पे तो इन्होंने तीन मैच खेले जिसमें एक में 45 एक में 39, जो अच्छा भी है परफॉर्मेंस, लेकिन इनका दुबई के अगेंस्ट जो है ना वो पहला मैच है। एंड उसके अलावा वानिंदु हसरंगा की हम बात करते हैं, देखिए नो डाउट कैप्टन मटेरियल में सबसे फर्स्ट चॉइस प्लेयर होंगे ये, बट ये ध्यान रखना अगर पहले बैटिंग आती है ना इस टीम की तब उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे ये, क्योंकि आपको अभी पता ही बताया बताया ना मैंने कि बॉलिंग करने वाली टीम के विनिंग के चांस ज़्यादा है, तो उस केस में ज़्यादा अच्छे होंगे कैप्टनसी में। फिर उसके बाद आजम खान है, फर्स्ट जब टीम की मतलब बॉलिंग आए तब तो मतलब तब इंपॉर्टेंट देखिए कम है इस मैच में ये, क्योंकि सामने वाली टीम से सेम ब्लिंग्स है, उसके अलावा रहमानुल्लाह गुरबाज है, बेन डंक है, ये बैटिंग काफ़ी डाउन करेगा, इसलिए मैं इतना इंपॉर्टेंट रोल दूंगा नहीं। बाकी मिनी जीएल में ट्राई करना चाहो तो मैं आपको मना नहीं करूंगा। अली नासिर है, एक बहुत ही अच्छा प्लेयर, और ये एक बॉलर है, मतलब ऑलराउंडर है लेकिन बॉलिंग ऑलराउंडर, लेकिन इनको बॉलिंग नहीं दी गई थी पिछले मैच में, जिसके कारण अब चांस का मैं बॉलिंग करेगा नहीं करेगा कह नहीं सकते। शाहीन आफरीदी कंफर्म बॉलिंग करेगा और एक विकेट टेकर है, उसमें कोई डाउट भी नहीं है। ल्यूक वुड की हम बात करते हैं, DUB के अगेंस्ट दो विकेट लिया हुआ है, और वेन्यू की हम बात करते हैं तो हर मैच में इनका विकेट है। एंड मोहम्मद आमिर जिनका वेन्यू पे आप देखोगे तो एक मैच में विकेट ले से बाकी सब में विकेट, और अगेंस्ट आप देखोगे तो इनका पहला मैच है। एंड उसके अलावा ये बेंच के प्लेयर है, पाथिरा ने इनके अगेंस्ट मैच खेला जिसमें विकेट लेस और वेन्यू पे इन्होंने चार विकेट लिए, और बेंच के प्लेयरों के चांस काफ़ी कम है कि कोई खेलेगा। नाउ अब हम बात करते हैं पिछले मैच के स्कोर कार्ड की, तो टीम के हाईएस्ट स्कोरर शारफेन रदरफोर्ड और वानिंदु हसरंगा थे। और बॉलिंग की हम बात करते हैं तो बॉलिंग में जो विकेट लेस थे वो शाहीन आफरीदी थे, बाकी सब ने विकेट लिया। आमिर ने तीन, पाथिराना ने दो, हसरंगा ने एक, वहीं ल्यूक वुड ने दो, और आमिर का तो बता ही दिया है मैंने। तीसरे सेकेंड लास्ट मैच की हम बात करते हैं तो टीम के हाईएस्ट स्कोरर जो थे वो आजम खान, एंड बॉलिंग की हम बात करते हैं तो वानिंदु हसरंगा ने तीन विकेट लिए, ल्यूक वुड ने तीन और वहीं पे शाहीन आफरीदी ने एक। नाउ अब हम बात करते हैं तीसरा मैच की, तो हाईएस्ट स्कोरर शारफेन रदरफोर्ड और बॉलिंग में आप देखोगे हसरंगा ने दो विकेट लिए और मोहम्मद आमिर ने एक विकेट लिया। ये बॉलिंग का परफॉर्मेंस था पिछले तीन मैचेस का, वाइपर्स के बॉलर्स का भी और बैटिंग का भी परफॉर्मेंस आ गया। चलिए अभी ये चीज़ तो आपको मैंने वैसे स्टार्टिंग में काफ़ी टाइम लिया आपका, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। लेकिन अभी भी मैं आपको बोलना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना ये ज़रूरी है और चैनल का लोगो लगाना ये ज़रूरी है, लाइक भी तो ये ज़रूर कर लेना अगर आप पार्टिसिपेट कर रहे हो तो। और सेम डे का गिव अवे क्लियर का ये मेरा कंफर्म गारंटी है, बस जो विनर आएगा ना उसको अपना इंस्टाग्राम का यूजर आईडी ज़रूर कमेंट करना पड़ेगा। अगर वो नहीं करता है, अगले दिन भी करेगा ना तो भी उसको प्राइज़ नहीं मिलेगा। बाद में ये मत कहना कि यार भाई आपने प्राइज़ नहीं दिया, मेरी तरफ से प्राइज़ मिलेगा हंड्रेड परसेंट, लेकिन अगर वो कंडीशन फॉलो करता है तो, वरना नहीं।
चलिए अब हम बात करते हैं टीम की। वैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि फाइनल टीम जो है वो टेलीग्राम पे मिलेगी और बाकी देखिए टीम का सीन ऐसा है ना, पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टीम बनेगी इस मैच में, ठीक है। और इस मैच में नहीं, पूरे दुबई के जितने भी टी ट्वेंटी मैचेस आएंगे सब में सेम सीन होगा। तो मैं फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम का आपको बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना। चलिए फिलहाल के लिए मैं डेमो टीम आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। तो इन्वेस्टमेंट आपको देखिए फिलहाल के लिए तो मैं बोलूँगा कि तीन बैट्समैन, जहाँ देखिए तीन बैट्समैन अच्छे हैं, ये कोई बॉलिंग विकेट तो है नहीं कि भाई बॉलर्स का अच्छा बॉल वाला हो, बैट्समैन अच्छा करेंगे, है ना। तो मैं सजेस्ट करूँगा सेवन फोर में अगर आप ये मैच खेलते हो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। बाकी टेन वन में अगर मैं खेलता हूँ तो मैं आपको टीम दूंगा। फिलहाल के लिए मैं सेवन फोर की टीम आपको दिखा रहा हूँ। विकेट कीपिंग में मैंने लिया हुआ है यहाँ पे सैम बिलिंग्स को और उसके अलावा रहमानुल्लाह गुरबाज को, लेकिन मैं तभी लूँगा जब टीम पहले बॉलिंग करेगी। अगर बैटिंग करती है तो मैं मोस्ट लाइकली नहीं लूँगा। हाँ, बॉलिंग करेगी तो फिर मैं लूँगा, क्योंकि उस केस में ये विकेट कीपिंग भी करेगा और बॉलिंग करने वाली टीम के विनिंग के भी चांस ज़्यादा है। उसके बाद आ जाते हैं हम बैटिंग सेक्शन में। तो यहाँ से डेविड वार्नर को पहले पिक करना है एंड उसके अलावा कॉलिन मुनरो और एलेक्स हेल्स। हेल्स की जगह Adam Hose another good option है, जिनको अगर आप चाहो तो टीम के अंदर इंक्लूड कर सकते हो। सिकंदर रजा, वानिंदु हसरंगा, जैसन होल्डर भी इंपॉर्टेंट होगा, स्पेशली जब टीम की पहले बॉलिंग आती है, क्योंकि उस केस में एक दो ओवर डेथ में लेके आएगा। शाहीन आफरीदी, मोहम्मद आमिर, ल्यूक वुड। देखिए ये जो भी आप दस प्लेयर मेरी स्क्रीन पे देख रहे हो ना, ये लगभग मान लो कि मेरे फिक्स हैं, बहुत ही कम चांस है कि मेरी टीम में इन दस प्लेयर में से कोई हटेगा, स्पेशली सेवन फोर में से, ठीक है। अब जो ग्यारहवां प्लेयर है ना वो मतलब कंडीशन वाइज है, जैसे मान लो कि टीम पहले बॉलिंग करती है, ठीक है, तो उस केस में मैं यहाँ पे गुरबाज को ले लूँगा, गुरबाज की टीम बॉलिंग करेगी तो ठीक है। लेकिन मान लो कि गुरबाज की टीम बॉलिंग नहीं कर रही है, देन उस केस में आप ले सकते हैं यहाँ से, और जैसे बैटिंग करेगी तो उस केस में जैसे पाथिराना, पाथिराना ही को लेना है क्योंकि वो डेथ ओवर्स में बॉलिंग करेगा। फिलहाल के लिए मेरी डेमो टीम है। और अगर मैं बात करता हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन भी टॉस के ऊपर डिपेंड है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए टीम की पहले बॉलिंग आती है सिकंदर रजा की टीम की, यानी दुबई कैपिटल्स की, तो मेरी कैप मैं जो कैप्टन दूंगा वो रजा को ही दूंगा और वीसी दूंगा हसरंगा को। लेकिन मान लो रजा की टीम पहले बैटिंग करती है तो कैप्टन मेरा हसरंगा रहेगा और वीसी मेरा शाहीन आफरीदी रहेगा, अकॉर्डिंग टू गेम कंडीशन। फिलहाल के लिए captain vice captain, captain Hasaranga, vice captain Shaheen Afridi. Changes जो भी होंगे टीम में वो इंक्लूड कर दूंगा मैं आपको टेलीग्राम के अंदर, तो चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम का जिसने ज्वाइन नहीं किया है। वीडियो थोड़ी लंबी हुई है बट काफ़ी काम की वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये मैच बहुत अच्छा जाए, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।